नमस्कार दोस्तों, गेट मंत्रा में आपका स्वागत है। चलिए तो आगे हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हमने स्टार्ट किया था इससे प्रीवियस लेक्चर में queuing theory, ठीक है। तो queuing theory का हम ये पार्ट पढ़ चुके हैं, ठीक है। Now we comes to the formulas which related to solve the queuing theory problems, ठीक है। चलिए तो यहाँ तक हमने समझ लिया था, हमने समझा था कि जो हमारा लेमड़ा है, that lambda is my arrival rate and mu is Poisson's, uh, sorry, mu is service, मतलब ये अराइवल रेट है तो ये मेरा सर्विस रेट है, and mu is service rate and, uh, lambda follows the Poisson distribution, ठीक है। तो लेमड़ा जो है मेरा वो कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करता है बेटा, वो फॉलो करता है Poisson distribution and mu is follows the exponential distribution, ठीक है। चलिए now we comes to the formulas which relate this, ठीक है। और एक और चीज़ हमने देखी थी कि that रो, रो क्या है मेरा, मतलब utilization factor, that is lambda by mu, ठीक है। तो ये फॉर्मूले मतलब इस रो पर बेस में सब कुछ करूँगा। तो जब भी question आपको सॉल्व करना हो तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले इस रो को कैलकुलेट कर लो, ठीक है। तो यदि आपने रो कैलकुलेट कर लिया तो मतलब ये मान के चलिए कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व, ठीक है। चलिए तो क्या करते हैं, सबसे पहले हम इसके फॉर्मूले देख लेते हैं। तो पहला फॉर्मूला हमने देखा था rho equals to lambda by mu, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, the new the next thing is probability, probability that a system is idle. Idle मतलब क्या, उस पर कोई कस्टमर है ही नहीं, कोई काम ही नहीं कर रहा वो सिस्टम, ठीक है। तो हम उसको क्या बोलेंगे, zero customer in the system. तो ऐसा कब पॉसिबल है, P zero equals to one minus rho. One minus rho मेरा क्या है, रो मेरा क्या है, यूटिलाइजेशन फैक्टर, मतलब हंड्रेड में से उतना क्या करते हैं माइनस, मतलब वन में से उतना क्या करते हैं, उतना परसेंटेज में यदि दिया हो तो वन में से माइनस कर दो कि वन माइनस सपोज रो जो है वो आपको दिया है ज़ीरो पॉइंट, और रो की वैल्यू हमेशा और हमेशा क्या होगी, क्या होगी, लेस देन, लेस देन वन होगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि मैंने इससे पहले डिस्कस कर चुका हूँ कि जो लेमड़ा की वैल्यू ग्रेटर देन म्यू, ठीक है, और कि म्यू की वैल्यू ग्रेटर देन वन या म्यू की वैल्यू ग्रेटर देन लेमड़ा होती है, तो ये हम ऑलरेडी पहले इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। मतलब आपका service rate it means mu जो है वो ग्रेटर होना चाहिए किससे, लेमड़ा से, अराइवल से, ठीक है। तो for that sake of cause मतलब हम बोल सकते हैं कि जो रो की वैल्यू होगी, ठीक है, वो हमेशा और हमेशा वन से क्या होगी, कम, ठीक है, क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। तो आप जब भी question सॉल्व करें तो इस बात को थोड़ा दिमाग में रखें, ठीक है। तो पी जीरो, पी जीरो मतलब क्या, वो प्रोबेबिलिटी जब कोई हमारे सिस्टम में कोई कस्टमर है ही नहीं, मतलब हमारा सिस्टम आइडल पड़ा हुआ है, ठीक है। तो P zero equals to one minus rho. आगे बढ़ते हैं, and the probability of having exactly N customer in the system, मतलब उसमें कितने कितने कस्टमर हैं, एन कस्टमर। अभी तक हमने इससे पहले वाले वीडियो में क्या, इससे पहले वाले फॉर्मूले में क्या बोला कि जीरो कस्टमर, तो उस केस में हमने क्या बोला, पी जीरो। पर यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ, एग्जैक्टली, तो इन वर्ड्स का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि question में कभी-कभी इन वर्ड्स का इसका ही मीनिंग निकलते जाता है, ठीक है। तो exactly N customer in the system, मतलब मेरे सिस्टम में यदि एन कस्टमर है तो उसके लिए जो फॉर्मूला बनता है P N equals to rho की पावर एन पी जीरो, ठीक है। रो की पावर एन मतलब रो क्या है मेरा, लेमड़ा अपॉन म्यू, रो क्या है मेरा, lambda by mu. P zero अभी मैंने कैलकुलेट किया, पी जीरो क्या था, वन माइनस रो। तो पी एन के लिए फॉर्मूला क्या बनेगा, रो की power N one minus rho. Let's say कि यदि मैं बोलता हूँ कि एन जो है मेरा फोर है, मतलब मेरी प्रोबेबिलिटी मुझे कस्टमर की बताना है कि मेरे कस्टमर कितने हैं सिस्टम में, एग्जैक्टली फोर, ठीक है। तो पी फोर क्या आ जाएगा, रो की पावर फोर वन माइनस रो, ठीक है। पर एक और कंडीशन इसी में आती है, ये ध्यान रखिएगा, वहाँ पर एग्जैक्टली वर्ड यूज़ किया था, लेकिन जब आपके question में इस तरह की वर्ड यूज़ करें, प्रोबेबिलिटी ऑफ हैविंग थ्री, मतलब या तो तीन या तीन से ज़्यादा, ठीक है, कस्टमर इन द सिस्टम, तब आप इस तरह का ये पैटर्न यूज़ करेंगे। मतलब सारे पी जीरो मतलब जीरो कस्टमर, पी वन मतलब वन कस्टमर, पी टू मतलब टू कस्टमर, पी थ्री मतलब थ्री कस्टमर, सो ऑन। ये अल्टीमेटली सबकी प्रोबेबिलिटी जुड़कर आएगा क्या, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा तो आ नहीं सकता, मतलब वन। क्लियर है। तो अब यहाँ पर इसने क्या बोला है, तो तीन होना चाहिए, तीन से ज़्यादा, पर उससे कम नहीं। तो हम क्या करेंगे, उल्टा सोचेंगे, मतलब उल्टा सोचेंगे मतलब क्या कि P zero, P one, P two, P three, तो पी थ्री के आगे वाली सारी प्रोबेबिलिटी मुझे चाहिए, ठीक है, पर इधर वाली प्रोबेबिलिटी मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, P three plus P four plus P five and so on equals to, इसको पी जीरो, पी वन और पी टू को उठा के किधर ले गया, अपोजिट साइड। तो P zero minus P one, sorry P zero plus P one plus P two को किसमें से माइनस कर दिया, वन में से, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया, ये आ गया। अब मुझे पी जीरो पता है, पी जीरो क्या होता है, वन माइनस रो। इसी तरह से पी वन क्या होता है, रो की पावर वन पी जीरो, इसी तरह रो की पावर टू पी जीरो, ठीक है। इन सब में से मैंने पी जीरो क्या निकाल लिया, कॉमन, तो मेरे पास अंदर क्या बच गया, वन प्लस रो प्लस रो की पावर टू। तो इसको यदि मैं इस फॉर्मेट में, मतलब मुझे question में जब भी इस तरह का वर्ड यूज़ करे, तो having three or more than three, I mean to say, या तो आप तीन भी बोल सकते हो, एग्जाम्पल लिया है केवल थ्री का, ठीक है। तो यदि वो question में इस तरह के वर्ड यूज़ करता है तो आपको इस फॉर्मेट से जाना है, मतलब आपको प्रोबेबिलिटी, सारी प्रोबेबिलिटी का सम इक्वल टू क्या, वन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो यदि हमको अब एक चीज़ और समझो, probability of at least N customer in the system, ठीक है। जब भी ये वर्ड यूज़ करे, अभी देखो तीन वर्ड यूज़ कर लिए अपन ने, क्या बोल रहा है, zero customer in the system, ये सिस्टम मेरा आइडल है, तब उस केस में हम क्या बोल रहे हैं, पी जीरो।
फिर हम क्या बोल रहे हैं दूसरे केस में कि यदि मेरे पास एन कस्टमर हैं तो मैंने क्या निकाला, पी एन, मतलब रो की पावर एन, पी रो की पावर एन पी जीरो या फिर रो की power n one minus rho. Clear है। फिर हमने बोला थ्री या थ्री से ज़्यादा, तो उस केस में हमने क्या किया, जो पी थ्री के बाद वाली सारी प्रोबेबिलिटी है एक तरफ और पी थ्री के पहले वाली, पी थ्री के पहले वाली मतलब कौन कौन सी, P zero, P one, P two, इसको उठाकर अपोजिट साइड मतलब वन में से उसको क्या कर दी, वो सारी प्रोबेबिलिटी को सबस्ट्रेट कर दी। तो what I get, what I get, the I get the probability P three, मतलब तीन या तीन से ज़्यादा की प्रोबेबिलिटी मुझे मिल जाएगी। क्लियर है। तो अब यहाँ पर इस जो ये फॉर्मूला देख रहे हो तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, probability of at least N customer in the system, कितने, कम से कम एन तो होना ही चाहिए, ठीक है। तो उस केस में क्या बनेगा, रो की पावर एन। आगे बढ़ते हैं, तो उस केस में जब N customer in the system हो, ठीक है, एटलीस्ट, ठीक है, जो वर्ड बोला है वो ध्यान रखिए। एक केस में बोला एग्जैक्टली, तो एग्जैक्टली में क्या फॉर्मूला बना, और एक केस में बोला एटलीस्ट, तो उस केस में क्या फॉर्मूला बना, ये दोनों याद होना चाहिए, ठीक है। तो जब एग्जैक्टली बोला तो रो की पावर एन वन माइनस रो या रो की पावर एन पी जीरो ये बना। लेकिन यदि जब जैसे उसने एटलीस्ट यूज़ किया, मतलब कम से कम इतने और ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है, तो हम क्या यूज़ करेंगे, रो की power N. Are you getting this? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Average number of customer in the system. In this we include both the customer waiting in the queue along those getting service. मतलब आप ऐसा समझो, इससे ये जो डेफिनेशन लिखी है उसको छोड़ो, आप ये समझो कि लेट से ये आपका बैंक में आप पैसे जमा करने गए, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ number of person, let से वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरह से कुछ रो में लगे हुए हैं, ठीक है। अब हम क्या बोल रहे हैं कि average number of customer in the system, तो कितने नंबर ऑफ, मतलब हम अल्टीमेटली ये लाइन में जितने भी लोग लगे हैं इनको काउंट कर रहे हैं, ठीक है। अब सिस्टम का मतलब क्या और क्यू का मतलब क्या, ये समझ लो। जो व्यक्ति यहाँ सर्विस अभी ले रहा है, यदि मैं इसको भी इंक्लूड कर लेता हूँ तो that is average number of customer in the system. If I not consider this person, if I consider only those person who are waiting for the to be served, ठीक है, मतलब वो वेट कर रहे हैं किसका, सर्विस का, तो हम क्या बोलेंगे कि ये मेरा कहलाएगा average length of queue. Are you getting this? मतलब यदि सर्व जो सर्विस अभी ले रहा है उस व्यक्ति को हटा दिया तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा क्यू। और यदि आपने उस सर्विस, उस व्यक्ति को भी इंक्लूड कर लिया जो अभी सर्विस ले रहा है, तो क्या हो जाएगा, सिस्टम। समझ आया? वैसे हम ये समझ चुके हैं, फिर भी आगे बढ़ते हैं। तो ये फॉर्मूला आपको याद नहीं रखना है, ठीक है, क्योंकि इसमें कन्फ्यूज़न होगा, तो आप बस ये फॉर्मूला याद रखें, L S equals to rho upon one minus rho, ठीक है। मैं इसको याद करने का ट्रिक भी बता रहा हूँ, दो सेकेंड, ठीक है। तो L S equals to rho upon one minus rho, ठीक है। जब भी यहाँ पर सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पर रो की पावर वन यूज़ हो रही है, ठीक है। सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ तो रो की पावर कितनी आ रही है, एक। आगे देखते हैं, average number of customer in the queue, if this we do not include the customer getting service, यही तो बोला है, ठीक है। तो एल क्यू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, रो का स्क्वायर वन माइनस रो, ठीक है। एल रो का square one minus rho is average length of queue, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ समझो कि जब मैं क्यू यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, तो क्यू मतलब हम क्यू में क्या लगा रहे हैं, स्क्वायर, ठीक है ना, क्यू में क्या लगा रहे हैं, स्क्वायर, किसका, रो का स्क्वायर, ठीक है। तो एक चीज़ समझो कि जब भी क्यू आ जाए तो उसमें क्या लगा दो, स्क्वायर। देखो यहाँ पर क्यू है ना और यहाँ भी क्यू है, तो ऑब्वियस है क्यू में क्या लगा दोगे, जब भी एवरेज लेंथ ऑफ क्या निकालना हो आपको, क्यू, तो उसमें क्या लगा दोगे, स्क्वायर। तो दूसरे वाले में एल एस में स्क्वायर नहीं लगाना है, दैट्स इट, क्लियर है। तो यहाँ से याद भी हो गया आपको कि जब भी एल क्यू बोले तो यहाँ पर क्यू है ना, तो क्यू मतलब स्क्वायर लगाना है, ठीक है, स्क्वायर में क्यू आता है ना। इसी तरह से एल एस, ठीक है, एल एस में आपको यदि यहाँ क्यू, क्यू स्क्वायर लगा दिया आपने, स्क्वायर में क्यू आ रहा है, ठीक है, तो एल एस में आप क्यू स्क्वायर नहीं लगाएँगे, क्लियर है। Now we comes to the Little's law. अब ये little's law बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इससे बेस्ड question भी आ चुका है एक बार, तो सीधा सीधा ये केवल फॉर्मूला पूछ लिया था आपसे, ठीक है, गेट में, ठीक है, और IES में भी बहुत बार पूछा हुआ है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। क्या बोलता है little's law कि for a stable system average number of customer in the system R Q, ठीक है, मतलब यदि मेरा कोई एक स्टेबल सिस्टम है उसमें यदि मैं क्या निकालता हूँ, एवरेज नंबर ऑफ कस्टमर किसमें, या तो सिस्टम में या क्यू में, is given by average customer arrival rate multiplied by, multiplied by average waiting time of the customer in the, in the system R Q, ठीक है। हो सकता है कुछ भी समझ नहीं आया, आप इसको ऐसा याद रखो कि length of system is the product of arrival rate and Waiting time of the system. Are you getting this? या फिर आप इसको ऐसा याद रखो कि L Q equals to equals to arrival time into waiting time in into queue, waiting time of queue, ठीक है। तो यहाँ दी, यहाँ एल क्यू है तो यहाँ भी क्यू आया, यहाँ एल एस है तो यहाँ भी एल डब्ल्यू एस आया, ठीक है। और ये डब्ल्यू एस क्या है, waiting time in the system, और डब्ल्यू क्यू क्यू क्या है, waiting time in the queue. Clear है? चलिए, तो ये ठीक वैसा ही है जैसे हम चाल इक्वल्स टू, अ, चाल इंटू समय को क्या बोलते हैं, दूरी। तो एल क्या है मेरा, दूरी है, और मैं यहाँ पर वेटिंग टाइम की बात कर रहा हूँ तो वो मेरा समय हो गया, और लेमड़ा क्या हो गया, मेरा चाल हो गया। क्लियर है? ऐसा आप याद रखने का एक ट्रिक है और कुछ नहीं, ठीक है। So here we can find, तो डब्ल्यू एस क्या हो जाएगा, एल एस अपॉन लेमड़ा, हाँ या नहीं। इसी तरह से डब्ल्यू क्या, क्यू क्या हो जाएगा, एल क्यू अपॉन लेमड़ा। तो आपको केवल फॉर्मूला किसका याद रखना है, आपको फॉर्मूला केवल याद रखना है एल एस का और एल क्यू का। तो यदि आपको एल एस और एल क्यू के दो फॉर्मूले याद हैं तो उसकी हेल्प से आप क्या निकाल लेंगे, उसकी हेल्प से आप निकाल लेंगे डब्ल्यू एस और डब्ल्यू क्यू। समझ गए? ठीक है, क्योंकि लेमड़ा तो आपके पास पता होगा। आगे बढ़ते हैं। एवरेज, यदि हम जब भी एवरेज बोलें तो एवरेज किसके लिए होगा, हमेशा सिस्टम के लिए, और जब भी मीन बोलें तो वो किसके लिए होगा, क्यू के लिए, जब हमारे पास question में कुछ भी मेंशन नहीं होगा तो, ठीक है। तो जब भी वो एवरेज बोलेगा मतलब क्या, सिस्टम, और जब भी वो मीन बोलेगा तो उसका मतलब क्या, हमको क्यू कंसीडर करके चलना है। चलिए let's start for the question. Problem number लेते हैं अपन। The number of person arriving at a service centre is 8 customer per hour, मतलब एक घंटे में कितने आ रहे हैं, 8। And the service provider takes 5 minute per customer, ठीक है, मतलब, मतलब एक कस्टमर को कितना टाइम दे रहा है, 5 मिनट। तो इसका यदि मैं उल्टा करूं, देखो क्योंकि यहाँ पर इसकी यूनिट और इसकी यूनिट दोनों क्या होना चाहिए, सेम, ठीक है, पर यहाँ पर क्या है, यूनिट अलग-अलग। तो देखो भाई, तो आप क्या करो, इसका उल्टा कर दो। उल्टा कर दो से मतलब है, देखो आप इसको उल्टा भी मत सोचो, आप तो बस ये सोचो कि देखो 5 मिनट एक कस्टमर को लग रहे हैं तो 1 आवर में कितने मिनट होते हैं, 60, तो कितने कस्टमर को मैं सर्व कर पाऊंगा, 12, ऑब्वियस है, सिक्सटी बाई फाइव मतलब क्या, 12, क्लियर है ना। तो यहाँ से मेरा हो गया लेमड़ा इज, अ, अराइविंग, तो अराइविंग मेरा कितना हो गया, 8 कस्टमर पर आवर। इसी तरह से म्यू क्या हो गया मेरा, 12 कस्टमर पर आवर, ठीक है ना। क्योंकि हमने जब भी question अभी डिस्कस किया था तो उसमें क्या बोला था कि जो म्यू होगा वो म्यू की वैल्यू हमेशा और हमेशा क्या होगी, लेमड़ा से ज़्यादा होगी। क्यों, यदि ये नहीं होगा तो लंबी लंबी लाइन लगती चली जाएगी, ठीक है, और ऐसा सिस्टम बनाने का कोई सेंस नहीं है, ठीक है। तो एक चीज़ हमने देखी कि लेमड़ा मेरा क्या आ गया भैया, लेमड़ा मेरा क्या आया, लेमड़ा आया मेरा एट, ठीक है। इसी तरह से म्यू कितना आया, म्यू आ गया मेरा ट्वेल्व, क्लियर है। तो यहाँ से मैं पहले तो रो निकाल लूँ, तो रो कितना आ जाएगा मेरा, लेमड़ा अपॉन म्यू। तो लेमड़ा कितना है मेरा, लेमड़ा कितना है मेरा, दैट इज एट, ठीक है, और म्यू कितना है मेरा ट्वेल्व, ठीक है। तो फोर टू जा ट्वेल्व और फोर थ्री जा, सॉरी फोर टू जा एट और फोर थ्री जा ट्वेल्व, सॉरी, ठीक है। तो ये आ गया मेरा रो। अब रो निकल गया तो एल एस का फार्मूला क्या देखा अभी अपन ने, एल एस का फार्मूला देखा rho upon one minus rho, ठीक है, यही देखा ना। और एल क्यू का फार्मूला क्या देखा, एल क्यू का फार्मूला देखा रो का power two upon one minus rho, ये आप करके देखिएगा, ठीक है। इसी तरह से डब्ल्यू एस, डब्ल्यू एस क्या देखा आपने, तो आपने फार्मूला देखा little's law से कि L S equals to lambda into W S, ठीक है। तो डब्ल्यू एस क्या आ जाएगा, एल एस अपॉन लेमड़ा। तो यहाँ पर डब्ल्यू एस निकालना है तो क्या आ जाएगा, एल एस निकल चुके हो आप, तो एल एस को लेमड़ा से क्या कर दो, डिवाइड कर दो। इसी तरह से यदि मुझे डब्ल्यू क्यू निकालना होता तो डब्ल्यू क्यू क्या निकालता, L Q divided by lambda. और एल क्यू का फार्मूला क्या था, एल क्यू का फार्मूला था रो का square upon one minus rho, ठीक है। तो आप इसमें वीडियो में आगे जाने से पहले ये सारी वैल्यूज़ आप कैलकुलेट करें, कैलकुलेट करने के बाद आप आंसर नीचे की तरफ वेरीफाई करें, ठीक है, कि ये जो मैंने किए ये आ रहे हैं या नहीं, ठीक है। चलिए तो लेट्स वेरीफाई। तो लेमड़ा अपन ने निकाला, म्यू निकाला, तो ये ट्वेल्व कस्टमर पर आ गया, तो इसी तरह से टू बाई थ्री आ गया, तो एल एस निकाल लिया, तो एल एस की हेल्प से आपने क्या निकाल लिया, डब्ल्यू एस निकाल लिया, एल क्यू निकाला, एल क्यू निकाला तो एल क्यू की हेल्प से डब्ल्यू क्यू निकाला। एक चीज़ और है कि एल एस इंटू क्यू होता है L Q, L S into rho होता है, sorry L S into rho होता है एल क्यू। पर ये एक एक्स्ट्रा फार्मूला क्यों याद करना है आपको, नहीं करना, ठीक है। बस आप ये याद रखो कि एल एस का फार्मूला क्या और एल क्यू का फार्मूला क्या, ठीक है। उसका ट्रिक भी बता दिया कैसे याद रखना है। Now we comes to the next question. The question is says a service shopkeeper service ten customer per hour, मतलब दस को कस्टमर पर आवर वो सर्विस दे सकता है, मतलब that is my mu, and arrive seven customer per hour, that is my lambda. तो find the probability that at least, इस वर्ड को पकड़िएगा, at least two customer waiting in the queue, ठीक है, मतलब दो कस्टमर मेरे क्या कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। तो जब भी ये एटलीस्ट वर्ड यूज़ किया था तो याद करो क्या किया था हमने उसमें, P zero plus P one plus P two plus P three plus P four and so on equals to one, ठीक है। तो उस फॉर्मूले से निकलेगा ये, ठीक है। चलिए तो अब पहले हमको यहाँ पर म्यू दिया है, लेमड़ा दिया है, तो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं रो। क्या है भैया रो, रो इक्वल्स टू क्या होता है, लेमड़ा अपॉन म्यू। लेमड़ा कितना है मेरा, सेवन है, म्यू कितना है मेरा, टेन, तो कितना आ गया जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है, प्रोबेबिलिटी निकालना है जब दो कस्टमर हो, मतलब दो, एटलीस्ट दो कस्टमर हो, ठीक है ना। तो P zero plus P one plus P two plus P three at least, अब P three plus P four and so on equals to क्या, वन, ठीक है। अब समझो इस बात को, तो एटलीस्ट कितने, दो कस्टमर तो हो, दो से हो ज़्यादा हो तो चलेगा, मतलब पी जीरो और पी वन नहीं आएगा, तो पी जीरो और पी वन को उठा के किधर अपोजिट साइड लेके जाएंगे, तो one minus P zero minus P one, और इधर क्या बच जाएगा, P two plus P three plus P four and so on equals to one minus P zero minus P one, ठीक है। तो ये आना चाहिए आपका आंसर, ठीक है। देखो ये बस वही फार्मूला पुट किया, तो हमको पता ही है कि पी जीरो तो एज एज इट इज़ है, पी जीरो की वैल्यू हम निकालते हैं वन माइनस रो जीरो, ठीक है। इसी तरह से पी वन या पी एन के लिए क्या था वैल्यू, तो रो की पावर एन, रो की पावर एन पी जीरो, या तो ये बोलो या रो की power N one minus rho बोलो, बात एक ही है, ठीक है। तो केवल यहाँ पर क्या कर दिया, पी वन की वैल्यू रख दी, ये पी टू की वैल्यू रख दी, इन दोनों में से पी जीरो, तीनों में से पी जीरो कॉमन ले लिया, वन प्लस रो प्लस रो का स्क्वायर, ठीक है। और पी जीरो को क्या बोलते हैं हम, वन माइनस रो का वन माइनस रो बोलते हैं, ठीक है ना। अब ये जो बनेगा, एक चीज़ समझो, तो ये जो बनेगा वो क्या बनेगा, देखो फॉर्मूला बन गया ना किसका, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का, no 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 no, ठीक है, हाँ इसका मल्टीप्लाई कर दो, तो finally I am getting this rho cube, ठीक है। बाकी सारी टर्म्स जो है वो कैंसिल आउट हो जाएगी, तो क्या आएगा जीरो पॉइंट सेवन का क्यूब, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है वो made easy के वर्कबुक का है, तो वो तो है नहीं है अपने पास, मतलब अभी मैंने स्कैन नहीं किया है, ठीक है। तो आप इससे कर सकते हैं। तो यहाँ पर गिवन है कि लेमड़ा सिक्स पर आर गिवन है, ए के लिए मुझे गिवन है one upon mu A equals to six minute, और इस तरह का प्रॉब्लम ई एस ई में दो हज़ार चार में आ चुका है, तो इसको अच्छे से समझो, ठीक है। वन अपॉन म्यू ए मतलब सिक्स मिनट अपने को ये गिवन है, ठीक है। तो म्यू ए कितना हो जाएगा, तो ऑब्वियस है सिक्सटी डिवाइडेड बाय सिक्स, तो कितना आएगा टेन पर आर। इसी तरह से बी मतलब दो वर्कर दिए हैं, एक वर्कर एस से काम करता है और उसको हम एट रुपीज़ पर आवर के हिसाब से पे कर रहे हैं। दूसरा वर्कर गिवन है जिसका one upon mu B given है अपने को फाइव मिनट, तो म्यू बी मेरा हो गया ट्वेल्व पर आवर और उसको हम पे करते हैं टेन रुपीज़ पर आवर के हिसाब से, ठीक है। अब क्या कर रहा है कि estimate cost of idle machine यदि फिफ्टीन रुपीज़ पर आवर हो, यदि मतलब आपका मशीन आइडल है, आइडल पड़ गया मतलब मशीन नहीं चल रहा है, तो उस केस में आपको फिफ्टीन रुपीज़ पर आवर के हिसाब से पे मशीन को पे करना पड़ता है। मतलब मशीन को पे करना मतलब मान लो दस लाख की मशीन है तो उसका कॉस्ट किसके रिस्पेक्ट में, इंटरेस्ट के रिस्पेक्ट में रेट में बढ़ रहा है ना, तो वही वाली बात है, ठीक है। तो रो ए निकाला तो रो ए क्या आ जाएगा आपका लेमड़ा अपॉन म्यू, तो सिक्स बाय एट, ठीक है, तो दैट इज़ जीरो पॉइंट सिक्स, ये कुछ गड़बड़ किया है इसने, ठीक है। और रो बी, तो रो बी कितना आ रहा है जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, ये गलत कैलकुलेट किया है, ठीक है। तो सही कैलकुलेशन क्या होगा, सिक्स बाय एट मतलब, अ, फोर, अ, थ्री बाय फोर, ठीक है। इसी तरह से हाँ सेकंड वाले का आप बोल, बिल्कुल बोल सकते हो कि रो बी जो है वो जीरो पॉइंट सिक्स आएगा, ठीक है। तो रो ए का ये जो वैल्यू है ये गलत कैलकुलेटेड है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको अपने हिसाब से करिएगा आप, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं तो मैंने पास यदि मुझे क्या निकालना है तो टोटल कॉस्ट, ये फार्मूला बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आता है और इसको बहुत अच्छे से समझना है आपको। टोटल कॉस्ट इक्वल्स टू क्या, cost of idle machine plus salary, ठीक है। टोटल कॉस्ट किसके इक्वल होगा, कॉस्ट ऑफ आइडल मशीन, जब आपकी मशीन आइडल पड़ी है, प्लस आप उस कस्ट मतलब जो वर्कर है उसको कितनी सैलरी पे कर रहे हो, ठीक है। तो उसकी सैलरी और ये कॉस्ट कैसे निकालेंगे वो समझते हैं। अब जिसकी कॉस्ट मिनिमम आएगी वो क-, वो बंदा अपने लिए सही है, ठीक है। देखते हैं तो L S A equals to rho A upon one minus rho A, ठीक है। अब यहाँ पर zero point six upon one minus zero point six आएगा, ठीक है। तो वन माइनस जीरो पॉइंट सिक्स मतलब one zero point six upon zero point four, तो ये आ जाएगा थ्री बाई टू मतलब वन पॉइंट फाइव मशीन, ठीक है। मतलब इतना मुझे मिनट, ये मशीन नहीं बोलना चाहिए, इतना मशीनिंग टाइम लगेगा, मतलब ये मेरा लेंथ हो गया, मतलब इतनी, अ, इतनी जॉब मेरे वेट में है, मतलब इतने, अ, मेरा लेंथ ऑफ सिस्टम हो गया फॉर ए कस्टमर, ठीक, मतलब ए वर्कर। इसी तरह से आइडल कॉस्ट निकालना यदि मुझे, तो आइडल कॉस्ट क्या हो जाएगा, इतनी देर मैंने क्या किया लोगों को, मतलब जॉब को वेट कराया, तो वन पॉइंट फाइव इंटू जितनी देर वेट कराऊंगा उसका फिफ्टीन हो जाएगा। अब मेरा यदि एट आवर्स का शिफ्ट है तो इंटू एट हो जाएगा, क्लियर है। तो finally I got the value is this, ठीक है, समझ आया। मैंने क्या किया, केवल ये कॉस्ट ऑफ आइडल मशीन निकाला। कॉस्ट ऑफ आइडल मशीन में ये एल एस ए का यूज़ किया, तो एल एस ए क्या था मेरा वन पॉइंट फाइव निकाला, इस वन पॉइंट फाइव का पर आवर का जो चार्ज है मशीन का वो लगाया, one point five into fifteen rupees per hour उसका चार्ज था मशीन का, इंटू एट आवर चल रही है अपनी टोटल शिफ्ट का टाइम है, तो ये आ गया मेरा आइडल कॉस्ट ऑफ मशीन। अब सैलरी कितनी बनेगी आठ घंटे की उसकी, तो एट बाय, क्योंकि आठ रुपये घंटे के हिसाब से अपन उसको पे कर रहे हैं, एट रुपीज़ पर आवर के हिसाब से पे कर रहे हैं, तो eight by eight rupees per hour into eight hours, तो आर से आर कैंसिल, तो अपने पास एट इंटू एट कितना आ जाएगा सिक्सटी फोर। इन दोनों को प्लस कर देंगे तो क्या आ जाएगा मेरे पास टोटल कॉस्ट, तो that is total cost of worker A, A worker के लिए मेरा कॉस्ट आ गया। इसी तरह से मैं निकाल सकता हूँ फॉर द वर्कर बी, तो वर्कर बी के लिए निकाला तो rho B upon one minus rho B, ठीक है। तो ये आ गया वन मशीन, इसको चेक करिएगा क्योंकि ये वन नहीं आएगा, ठीक है, यदि गिवन डेटा के हिसाब से चल रहे हैं अपन तो, ठीक है। तो मेरा आइडल कॉस्ट ऑफ मशीन क्या आ जाएगा कि one into fifteen rupees per hour into eight hours, तो फिफ्टीन इंटू एट कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी।
और सैलरी कितनी बनेगी, क्योंकि ये टेन रुपीज़ पर आवर के हिसाब से काम कर रहा था, तो टेन इंटू एट्टी मतलब एट्टी रुपीज़, तो वन ट्वेंटी प्लस एट्टी कितना हो गया, टू हंड्रेड रुपीज़। मतलब अपने लिए जो बी वाला वर्कर है वो क्या है, या रिपेयरमैन है, वो हमारे लिए क्या है, ज़्यादा फिजिबल है, ठीक है, क्योंकि उसका रिपेयर कॉस्ट क्या आ रहा है, वो कम टाइम में भी काम कर रहा है, मतलब उसमें कम टाइम में काम करके हमको दे रहा है, ठीक है, और उसमें जॉब जो है वो जॉब जो इनलाइन जॉब है उसको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ रहा है, ठीक है। तो repairman B is used because total cost of repairman B is less than of A, ठीक है। आगे बोल रहा है कि when additional server put the same mu, तो इनकमिंग पॉपुलेशन गेट डिवाइडेड, मतलब यदि आपका म्यू सेम दिया हो, देखो यहाँ पर भी ट्वेंटी दिया है, यहाँ पर भी ट्वेंटी दिया है, ठीक है, तो उस केस में हम जो भी हमको सर्विस रेट या लेमड़ा जो इफेक्टिव दिया होगा, ठीक है, उसके भी आप में बात करेंगे, मतलब ये हमारा अराइवल रेट का हम क्या कर देंगे, सम, तो यहाँ पर ये सम हो जाएगा, तो अल्टीमेटली nine plus nine is eighteen, ठीक है, तो एटीन बाई ट्वेंटी करके आप उसका रो निकालोगे, ठीक है, ये यहाँ पर नोट था, ठीक है। आगे आप बात करते हैं तो कुछ ये फॉर्मूले हैं जो कि और भी यूज़ होते हैं, ठीक है, ये फॉर्मूले भी आपके क्वेश्चंस लगाने में और टेस्ट सीरीज़ देने में यूज़ होंगे, ठीक है। इस पर बेस में क्वेश्चंस नहीं लूँगा, लेकिन आपको ये फार्मूले याद रखना है, ठीक है। ये फार्मूले वहाँ क्यों नहीं लिए, क्योंकि वहाँ पर भी लेते तो फिर और कन्फ्यूज़न होता, ठीक है। तो ये कुछ फार्मूले हैं, इनको भी आपको याद रखना है कि average length of non empty queue, non empty queue मतलब क्या, कम से कम एक कस्टमर तो होगा ही होगा, ज़्यादा कस्टमर हो तो ठीक है, पर तो उस केस में वो लेंथ यदि आपको निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, तो average length of non empty queue, मतलब नॉन एम्प्टी क्यू का सीधा सा मतलब क्या है, कम से कम एक कस्टमर तो होगा तभी तो क्यू स्टार्ट होगी ना, ठीक है। तो average length of queue containing at least one customer, ठीक है, तो उस केस में क्या बनेगा, L Q dash equals to one upon one minus rho. इस पर बेस्ड टेस्ट सीरीज में question आते हैं, ठीक है। तो L Q dash equals to one upon one minus rho, ठीक है, नॉन एम्प्टी क्यू का यदि आपको लेंथ निकालना हो तो, या नंबर ऑफ कस्टमर निकालना हो तो, ठीक है। Probability of an arrival in the system during period T, मतलब आप क्या बोल रहे हो कि एन नंबर ऑफ कस्टमर या एन नंबर ऑफ अराइवल हो रहे हैं किसमें, सिस्टम में, किस पीरियड में, टाइम टी पीरियड में, ठीक है। तब हम क्या बोलेंगे, उसका जो प्रोबेबिलिटी होगा वो प्रोबेबिलिटी कितना होगा बेटा, P for arriving n customer in time period T equals to e to the power, ये एक्सपोनेंशियल लिखा है तो इसको आप ई टू दी पावर भी लिख सकते हैं, तो e to the power of minus lambda T, lambda T का power n factorial n, lambda as usual customer per hour है, टाइम जो है मेरा आवर्स में दिया हुआ है, ठीक है। इसी तरह से अगला फॉर्मूला क्या है, probability that more than T time period is needed to service a customer, मतलब टी टाइम से ज़्यादा आपको लग रहा है, ठीक है, तो वो प्रोबेबिलिटी बताओ, ठीक है। तो probability that more than T time period is needed to service a customer, मतलब यदि स्पेसिफाइड टाइम है सर लेट्स से टेन मिनट, तो इस टेन मिनट से भी ज़्यादा लग सकता है, मान लो किसी को बारह मिनट लग गए, तो वो प्रोबेबिलिटी बताओ जिसमें more than T time period लग गया, तो वो क्या आ जाएगा, ई की power of minus mu T. देखो एक चीज़ याद रखो कि सर्विस है इसलिए यहाँ पर म्यू टी आ गया, क्लियर है। तो e to the power of mu T. Now we comes to the last two formulas, that is probability that are that the waiting in the queue is greater than T, ठीक है। वेटिंग इन द क्यू किसकी बात कर रहा है, क्यू की, ठीक है, किससे ज़्यादा होगा, ग्रेटर देन टी, तो उस केस में W Q is greater than T हो तो rho into e to the power of minus T divided by W S. W S क्या है मेरा, waiting time in the system. तो क्या बनता है प्रोबेबिलिटी यदि इस केस में निकालना हो तो rho into e to the power of minus T by W S, ठीक है। तो पहले डब्ल्यू एस निकालें, फिर टाइम पुट करें, फिर इसका ई का पावर, ई का माइनस पावर निकालें, ठीक है, देन उसमें रो से इंटू करें तो आपको उसका प्रोबेबिलिटी मिलेगा। Then the final formula is probability that the waiting time in the system is greater than T. अब यहाँ पर देखो इस केस में क्यू था, इस केस में क्या है, सिस्टम है, ठीक है, इज ग्रेटर देन टी हो तो उस केस में e to the power of minus T by W S, मतलब यहाँ पर रो से इंटू होगा और यहाँ पर रो से इंटू नहीं होगा। बस इतनी बात आपको याद रखना है, ठीक है। The, that's all about my side, uh, for the queuing theory. In a next video we are going to discuss about the linear programming. मतलब यहाँ पर आपका industrial engineering का ऑलमोस्ट पार्ट मैं कंप्लीट कर चुका हूँ, इसमें से कुछ पार्ट बचा हुआ है वो एंड में लेंगे अपन, ठीक है। तो industrial engineering का इतना हो चुका है। अब अपन इसके बाद लीनियर प्रोग्रामिंग जो पढ़ेंगे वो operation research का पार्ट है, ठीक है। तो it is also important for each and every engineer. आपने यदि देखा हो या सुना हो तो एम बी ए या बी बी ए के जो स्टूडेंट हैं वो भी operation research पढ़ते हैं। यदि कोई industrial engineering में एम टेक करता है तो वो भी operation research पढ़ते हैं। तो operation research बड़ा ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ठीक है। और सप्लाई चेन से भी यदि पढ़ते हैं या सप्लाई चेन मैनेजमेंट से कोई एम बी ए करता है तो उसमें भी ये यूज़फुल होता है, ठीक है। या आप गेट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो operation research से हर साल एटलीस्ट दो से तीन मार्क्स का question आता ही आता है, दो मार्क्स तो फिक्स समझो, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, क्लियर है। तो हमने जो सी पी एम पार्ट पढ़ा और अभी जो लीनियर प्रोग्रामिंग पढ़ रहे हैं दोनों ही operation research के पार्ट है, ठीक है। चलिए तो wish you all the best for your exam and thank you for watching my video, ठीक है। चलिए तो थैंक यू।